नमस्कार दोस्तों दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं वाईफाई के जगह इस प्रकार का आपका आइकन दिखा रहा है, यानी कि वाईफाई यहाँ कनेक्ट नहीं हो रहा है, एचपी का laptop है। तो क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने laptop को यहाँ पे स्विच ऑफ कर लेना है, यानी कि पावर ऑफ कर देना है, शट डाउन। शट डाउन करने के बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस बता रहा हूँ। पूरा हंड्रेड परसेंट ये वर्किंग मेथड है दोस्तों, वीडियो को स्किप मत करिएगा, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे पावर ऑफ हो गया, उसके बाद यहाँ पे ऑन करते ही ई एस सी बटन दबाना है, ओके, इसके बूट मेनू में जाने के लिए। तो देखिए ऑन कर दिया, उसके बाद ई एस सी मेनू को बार बार यहाँ पे दबाते रहना है, बटन को दबाएंगे तो इसके बूट बायोस में चले जाएंगे। ये देखिए बायोस में आ गए। उसके बाद एफ टेन यहाँ पे दबाना है बायोस सेटअप करने के लिए। तो चलिए मैं एफ टेन बटन क्लिक करता हूँ यहाँ पे दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे मैं एफ टेन यहाँ पे दबाया तो यहाँ देखिए बायोस सेटअप में मैं आ जाऊँगा, ओके। उसके बाद आपको क्या करना है, इस प्रकार से इंटरफेस दिखेगा। तो ऊपर मेन मेनू सिक्योरिटी दिखाई दे रहा है, तो एग्जिट वाला सेक्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे जाना है। तो ये एरो बटन दबाएंगे तो यहाँ पे आ जाएंगे। अगर ये आपका एरो बटन काम नहीं कर रहा है तो ये बगल वाला भी दबा के आप यहाँ पे एग्जिट वाले सेक्शन पे जा सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे एग्जिट वाला सेक्शन पे गया। उसके बाद नीचे वाला एरो बटन दबा के यहाँ से दिखाई दे रहा है लोड स्टार्टअप डिफ़ॉल्ट दिखाई दे रहा है, उस पर सेलेक्ट करना है। तो चलिए नीचे वाला बटन में क्लिक करके लोड स्टार्टअप डिफ़ॉल्ट पे सेलेक्ट करके और आपको क्या करना है, इंटर बटन दबा देना है। चलिए इंटर दबाता हूँ, ओके। फिर यस का ऑप्शन आएगा तो यस पे ब्लैक कलर का दिखाई दे रहा है, उसी पे सिलेक्ट रहना चाहिए। उसके बाद यस कर देंगे, उसके बाद ये आपका सेव हो जाएगा। उसके बाद एग्जिट सेविंग चेंजेस पे देख सकते हैं सेलेक्ट करके व्हाइट कलर के दिखाई देना चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना है, ओके बटन दबा के इंटर, उसके बाद यस कर देंगे। उसके बाद आपका ये सिस्टम रीस्टार्ट होगा। रीस्टार्ट हो जाने के बाद आपको क्या होगा दोस्तों कि आपका जो प्रॉब्लम है वाईफाई वाला वो फिक्स हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पे वेट कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या मेरा ये प्रॉब्लम फिक्स हुआ कि नहीं हुआ। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरा ये सिस्टम रीस्टार्ट हो गया। रीस्टार्ट हो जाने के बाद यहाँ पे आपका खुलेगा और खुलने के बाद दोस्तों यहाँ पे अगर आपका ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं होगा तो अगला मेथड मैं आपको बता रहा हूँ वो करना होगा आपको। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरा तो ये प्रॉब्लम मेरे ख्याल से फिक्स हो ही गया होगा। ये देखिए अभी घूम रहा है गोल गोल, पूरी तरह से हटने दीजिए फिर तो पता चलेगा कि मेरा प्रॉब्लम फिक्स हुआ कि नहीं। तो वेट कर लेते हैं। हाँ दोस्तों देखिए यहाँ पे मेरा ये हट गया और यहाँ पे ये देखिए प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। अगर दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ तो क्या करना होगा, यहाँ पे एक बटन दिखाई दे रहा होगा दोस्तों एफ ट्वेल्व पे वाईफाई के तरफ बना हुआ दिखाई दे रहा है ना, टावर की तरफ, तो इसको दबाएंगे ना तो प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। अगर नहीं हुआ तो स्टार्ट मेनू में जाकर यहाँ पे डिवाइस मैनेजर सर्च मारना है। डिवाइस मैनेजर सर्च मारेंगे तो डिवाइस एंड मैनेजर पे क्लिक करना है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपका डिवाइस मैनेजर खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक ड्राइवर वाला सेक्शन होगा, यहाँ पे दोस्तों देखते हैं ना network एडाप्टर दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो तीन ऑप्शन आपको दिखाई देगा। ये देखिए इस पर डबल टैप करेंगे तो यहाँ देखिए चार पांच ऑप्शन दिख गया। तो ऊपर दिखाई दे रहा है ना अथेंटिकेटर ए पी एस ये वाईफाई एडाप्टर, तो आपको इस पर राइट क्लिक करना है। उसके बाद अपडेट ड्राइवर पर क्लिक कर देंगे, अपडेट सॉफ्टवेयर पर, तो आपका ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, ओके, एक कमेंट भी।